Hello everyone, welcome to Shiksha culture. आज के इस वीडियो में हम सरस्वती सम्मान से related complete and detailed discussion करने वाले हैं। सरस्वती सम्मान का इतिहास क्या रहा है, इसके अलावा पहला सरस्वती सम्मान किससे मिला, 2020 में सरस्वती सम्मान किसे मिलने वाला है, ऐसे तमाम प्रश्नों के जवाब आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं। ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल शिक्षा कल्चर को सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। सरस्वती सम्मान की शुरुआत के के बिरला फाउंडेशन द्वारा वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में की गई थी। हर साल किसी भारतीय नागरिक को यह पुरस्कार दिया जाता है। किसी लेखक की साहित्यिक कृति भारत के संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल किसी भी भारतीय भाषा में सम्मान वर्ष से पहले 10 वर्ष की अवधि में प्रकाशित हुई हो। पुरस्कार स्वरूप एक प्रशस्ति पत्र और एक पट्टिका के अलावा 15 लाख रुपए का नगद पुरस्कार भी दिया जाता है। प्रसिद्ध मराठी लेखक डॉक्टर sharankumar limbale को उनकी पुस्तक सनातन के लिए सरस्वती सम्मान 2020 मिला है। डॉक्टर लिम्बाले का सनातन 2018 में प्रकाशित किया गया था। सनातन दलित संघर्ष का एक महत्वपूर्ण सामाजिक और ऐतिहासिक दस्तावेज है। सरस्वती सम्मान से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण तथ्य। पहला सरस्वती सम्मान उन्नीस सौ इक्यानवे में प्रदान किया गया था। हिंदी के साहित्यकार डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन को उनकी 4 खंडों की आत्मकथा के लिए दिया गया था। 2019 में 29वां सरस्वती सम्मान वासुदेव मोही को प्रदान किया गया था, जो कि एक सिंधी भाषा के लेखक हैं। उन्हें यह सम्मान उनके कहानी संग्रह चेकबुक के लिए दिया गया था। इस पुस्तक का प्रकाशन 2012 में हुआ था। सरस्वती सम्मान के अलावा vyas samman और बिहारी पुरस्कार भी बिरला फाउंडेशन के द्वारा प्रदान किए जाते हैं। आज का सवाल है, प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया था? इसका जवाब आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर बताइएगा। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, जय Bharat। Thanks for watching, have a great day.